अरे दीवानो मुझे पहचानो, जरा पहचानो, मैं हूँ Don.
एक ऐसी फिल्म जिसके नाम को सुनकर ही लोग फिल्म थिएटर तक खींचे चले आते थे।
खई के पान बनाओ रस वाला, खुली जाए बंद अकल का ताला।
वो फिल्म जो अपने सुपरहिट गाने ही नहीं बल्कि अपने एक डायलॉग से पहचान ली जाती है।
Don का इंतजार तो 11 मुल्कों की पुलिस कर रही है, लेकिन सोनिया एक बात समझ लो, Don को पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है।
ऐसी फिल्म जिसको कई भाषाओं में बनाया गया और आज तक अपने नाम की पहचान बनाए हुए है।
ये मेरा दिल यार का दीवाना, दीवाना
लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस फिल्म को बनाने में तीन साल से भी ज्यादा का वक्त लगा था और फिल्म ने कई कीर्तिमान बना दिए थे।
जिसका मुझे था इंतजार, जिसके लिए दिल।
क्या आप सोच सकते हैं कि इस फिल्म निर्माता से सभी कलाकारों ने फिल्म रिलीज होने तक कोई पैसा नहीं लिया और वादा किया कि फिल्म फ्लॉप हुई तो सभी आर्टिस्ट अपना मेहनताना नहीं लेंगे?
ये है बम्बई नगरिया, तू देख बबुआ।
क्या आप यकीन करेंगे कि फिल्म निर्माता इस फिल्म को अपना कर्ज उतारने के लिए बनाना चाहते थे, मगर दुर्भाग्य से शूटिंग के दौरान ही उनकी मौत हो गई। उसके बाद फिल्म के सभी कलाकारों ने मिलकर इस फिल्म को पूरा किया था।
मैं हूँ Don, मैं हूँ Don, मैं हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ Don.
क्या था इस फिल्म का नाम, कौन थे इस फिल्म के निर्माता निर्देशक और क्यों लगा इस फिल्म को बनाने में ज्यादा वक्त, फिल्म को क्यों मिले तीन तीन फिल्म फेयर अवार्ड, जानेंगे और भी बहुत कुछ। बस बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं drama series indian और मैं हूं श्वेता जया। अब तक आप समझ ही गए होंगे कि आज हम जिस फिल्म की चर्चा इस वीडियो में करने जा रहे हैं वो कौन सी फिल्म है।
सबसे ज्यादा खतरनाक और मशहूर मुजरिम Don.
12 मई 1978 को रिलीज film Don उस साल की एक बड़ी हिट फिल्म रही और कमाई करने वाली फिल्मों में तीसरे नंबर पर थी। उस साल सबसे ज्यादा कमाई करने वाली Amitabh Bachchan की फिल्म मुकद्दर का सिकंदर पहले स्थान पर और दूसरे नंबर पर उन्हीं की शशि कपूर के साथ आई फिल्म त्रिशूल थी। ये फिल्म अपने दौर की सबसे ज्यादा लोकप्रिय फिल्म रही है, इसलिए सालों बाद भी टीवी पर इसका प्रसारण होता रहा है। सभी सिनेमा प्रेमियों ने इस फिल्म को जरूर देखा होगा। आज हम आपको फिल्म से जुड़ी वो बातें बताने जा रहे हैं जिसे आप नहीं जानते होंगे।
Don को पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है।
दोस्तों, Don फिल्म को Nariman Irani ने बनाया था, जो फिल्मों के जाने माने कैमरामैन हुआ करते थे। उन्होंने साल 1972 में सुनील दत्त, अशोक कुमार और वहीदा रहमान को लेकर फिल्म जिंदगी जिंदगी बनाई थी। ये फिल्म दुर्भाग्य से फ्लॉप हो गई और Nariman Irani पर लगभग 12 लाख रुपए का कर्ज हो गया। उस जमाने में इतनी बड़ी रकम की वजह से वो बहुत परेशान और टेंशन में रहा करते थे। तब उन्हें Amitabh Bachchan, Zeenat Aman और उनके दोस्त Chandra Barot ने एक अच्छी कमाई करने वाली हिट फिल्म बनाने की सलाह दी।
ये दस लाख का सोना तो मैं भूल जाऊँगा राज से, मगर तुम्हें याद रखूँगा। ये लो।
Nariman Irani की दोस्ती अमिताभ, जीनत और चंद्रा से साल 1974 की फिल्म रोटी कपड़ा और मकान की शूटिंग के दौरान हुई थी। ये उस फिल्म के कैमरामैन थे। Chandra Barot मनोज कुमार के असिस्टेंट डायरेक्टर थे, जबकि अमिताभ और जीनत इस फिल्म में अभिनय कर रहे थे। ये वो दौर था जब फिल्म जंजीर के सुपरहिट होने के बाद Amitabh Bachchan बड़ा नाम बन चुके थे। अमिताभ और बाकी सभी दोस्तों ने नरीमन को भरोसा दिलाया कि वो उनकी फिल्म में काम करने का पैसा नहीं लेंगे। यदि फिल्म हिट हो जाती है तभी वो अपनी फीस लेंगे, अन्यथा नहीं। अपने दोस्तों की बात मानते हुए नरीमन फिल्म बनाने को रेडी हो गए। फिल्म के निर्देशन की जिम्मेदारी Chandra Barot को दी गई।
एक कन्या कुंवारी हमरी सूरत पे मर गई, हाय हाय।
फिल्म के मुख्य किरदार निभाने का जिम्मा अमिताभ और जीनत ने ले लिया, जबकि अब सवाल था कि फिल्म बनाने के लिए अच्छी कहानी किस फिल्म राइटर से ली जाए। तब अमिताभ ने नरीमन को सलाह दी कि Salim–Javed से फिल्म के लिए कहानी लें और Nariman Irani जाकर उन दोनों से मिले भी, मगर उन्होंने जो कहानियां सुनाई वो ज्यादा महंगी थीं, जिस वजह से ये उदास होकर वापस आ गए। मगर इत्तेफाक से नरीमन की पत्नी सलमा ईरानी वहीदा रहमान की हेयर ड्रेसर थीं। उन्होंने Salim–Javed से वहीदा रहमान के द्वारा सिफारिश करवाई और तब उन दोनों ने Nariman Irani को एक स्टोरी दी जो उनके पास बेकार पड़ी थी। इस कहानी को कोई भी फिल्म डायरेक्टर नहीं खरीद रहा था। उस समय देव आनंद, धर्मेंद्र, जितेंद्र और प्रकाश मेहरा जैसे बड़े नाम इस कहानी को पहले ही नकार चुके थे। Salim–Javed ने ये कहते हुए कहानी Nariman Irani को दे दी कि यदि फिल्म हिट हो जाए तो पैसे देना, नहीं तो हम इस कहानी के पैसे नहीं लेंगे। इस भरोसे के साथ उन्होंने कहानी ले ली और कहानी Chandra Barot और अमिताभ को काफी पसंद आ गई। इस फिल्म का नाम Don क्यों पड़ा, इसके पीछे बड़ी दिलचस्प कहानी है। दरअसल Salim–Javed कहानी को Don वाली कहानी कहा करते थे। Chandra Barot को भी यही नाम पसंद आ रहा था, इसलिए Nariman Irani ने Don नाम से ही फिल्म को रजिस्टर करा लिया। वैसे मनोज कुमार ने नरीमन को कहा था कि इस नाम से मुंबई में एक अंडरगारमेंट्स ब्रांड का भी नाम है, तो वो फिल्म का नाम मिस्टर Don रख लें, मगर उन्हें ये नाम ही पसंद था, इसलिए उन्होंने नहीं बदला।
इस फिल्म में अमिताभ व जीनत के अलावा Pran, Helen, Iftekhar, Om Shivpuri, Pinchu Kapoor, Satyen Kappu, Kamal Kapoor, Mac Mohan और जगदीश राज के अलावा कुछ और भी सितारे थे।
जादू तेरा किस पे चला होगा किसी दिन।
फिल्म की मूल कहानी में भी Nariman Irani ने कुछ थोड़े बहुत बदलाव किए थे। Chandra Barot ने जब अपने गुरु मनोज कुमार को फिल्म की फाइनल स्क्रिप्ट दिखाई तो उन्होंने कहा कि ये एक एक्शन फिल्म है, इसके सेकंड हाफ में कुछ हल्का फुल्का गाना होना चाहिए ताकि दर्शक फिल्म का आखिर तक लुत्फ ले सकें। मनोज कुमार की सलाह मानते हुए नरीमन और Chandra Barot मशहूर संगीतकार Kalyanji–Anandji के पास गए। ये जोड़ी ही Don फिल्म का म्यूजिक तैयार कर रही थी। उनकी बात सुनने के बाद Kalyanji–Anandji ने उन्हें एक गाना दिया जो उन्होंने तैयार तो लगभग छह साल पहले बनी देवानंद की फिल्म बनारसी बाबू के लिए किया था, मगर देवानंद ने ये गाना अपनी फिल्म से हटा दिया था। अब वो गीत फिल्म Don का हिस्सा बनने जा रहा था, जिसके बोल थे, खई के पान बनारस वाला खुल जाए बंद अकल का ताला। ये गाना आज भी लोगों की पसंद बना हुआ है। इस गाने पर सभी वर्ग के लोग थिरकते हैं। बता दें कि इस गाने की शूटिंग के दौरान Amitabh Bachchan की टांग में चोट लगी हुई थी। उन्होंने अपनी चोटिल टांग से ही गाने की शूटिंग की थी। ये चोट उनको फिल्म लावारिस की शूटिंग के वक्त लगी थी।
खई के पान बनाओ रस वाला, खुल जाए बंद अकल का ताला।
इस गाने का एक और किस्सा भी आपको बताते हैं। गाने को शूट करते समय अमिताभ ने पूरे गाने में 40 पान खाए थे, मगर पान में चूना भी डाला गया था, जबकि उसकी कोई जरूरत नहीं थी। पान खाने की वजह सिर्फ मुंह को लाल दिखाना था, लेकिन जब शूटिंग कंप्लीट हो गई तो चूने की वजह से अमिताभ का मुंह काफी जल गया था, जो लगभग एक हफ्ते बाद ठीक हो पाया था। इस गाने को अपनी मधुर आवाज में किशोर कुमार ने गाया। उन्होंने इस गाने में रियल फील लाने के लिए पान चबाते हुए ही गाना रिकॉर्ड किया था और म्यूजिक स्टूडियो में ही किशोर कुमार को थूकने के लिए फर्श पर प्लास्टिक बिछा दिया गया था।
अरे ठहरा हो, पहले पान फिर गान। का कहा तो भैया? हाँ।
साल 1974 में शुरू की गई इस फिल्म को पूरा होने में साढ़े तीन साल का वक्त लग गया। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि फिल्म शूटिंग के दौरान ही Nariman Irani की एक दुर्घटना में मौत हो गई। Amitabh Bachchan ने अपने ब्लॉग में इस घटना का जिक्र करते हुए लिखा है कि एक दूसरी फिल्म की शूटिंग के चलते नरीमन राजकमल स्टूडियो में काम कर रहे थे और वहां फिल्म के लिए बनाया गया सेट अचानक टूट गया और वो एक बच्चे को बचाने के चक्कर में दीवार की चपेट में आ गए।
इत्तेफाक से उस बच्चे को खरोंच तक नहीं आई, मगर नरीमन अपनी जान गंवा बैठे। इस घटना की वजह से फिल्म की शूटिंग बीच में ही रोकनी पड़ी और बाद में सभी कलाकारों ने मिलकर यह फैसला किया कि हम सब फिल्म को पूरा कर रिलीज भी करेंगे। फिल्म को पूरा करने के लिए Chandra Barot ने अपनी बहन से चालीस हजार रुपए उधार लिए। बाद में फिल्म को पूरा करने के लिए इसकी बजट में भारी कटौती भी की गई। फिल्म के क्लाइमेक्स में कब्रिस्तान वाले सीन को पहले रियल कब्रिस्तान में शूट की प्लानिंग थी, मगर बजट कम होने के कारण आर्टिफिशियल कब्रिस्तान का सेट बनाया गया और नकली कब्र बना दी गई। उन कब्रों पर फिल्म यूनिट के लोगों के नाम लिख दिए गए थे। जैसे तैसे फिल्म कंप्लीट की गई, मगर आखिर में फिल्म प्रमोशन के लिए पैसे नहीं बचे थे। यही वजह रही कि फिल्म त्रिशूल रिलीज होने के एक हफ्ते बाद बिना किसी प्रमोशन के फिल्म Don को चुपचाप रिलीज कर दिया गया। Don फिल्म पहले हफ्ते में तो कुछ खास नहीं चली, मगर दूसरे हफ्ते में ये दर्शकों को खूब पसंद आने लगी। 1978 की ये फिल्म साल की तीसरी सबसे बड़ी हिट फिल्म बनी। भारत और वर्ल्ड वाइड सभी जगहों को मिलाकर फिल्म की कुल कमाई सात करोड़ बीस लाख रुपए थी, जबकि Don फिल्म बनाने में लगभग एक करोड़ का खर्च आया था। वादे के मुताबिक फिल्म के सभी कलाकारों ने अपना हिस्सा लेने के बाद Nariman Irani की विधवा पत्नी सलमा ईरानी को बची हुई रकम दे दी थी, जिसके बाद उन्होंने Nariman Irani का सारा कर्ज चुका दिया था। Don फिल्म में कुल पांच गाने थे और पांचों गाने सुपरहिट रहे। आपको जानकर हैरानी होगी कि फिल्म को तीन फिल्म फेयर अवार्ड भी मिले। किशोर कुमार को best playback singer, Asha Bhosle को बेस्ट फीमेल प्लेबैक सिंगर और Amitabh Bachchan को बेस्ट एक्टर का अवार्ड फिल्म के लिए दिया गया। अमिताभ को जब उनका अवार्ड दिया जा रहा था तो उन्होंने Nariman Irani की विधवा पत्नी सलमा ईरानी को स्टेज पर बुलाया और अपना अवार्ड Nariman Irani को समर्पित करते हुए उन्हें सौंप दिया। अब इस फिल्म से जुड़ी कुछ और दिलचस्प बातें भी आपको बताते हैं। Don फिल्म के लिए Amitabh Bachchan से भी ज्यादा मेहनताना Pran साहब को मिला था। Pran साहब का किरदार फिल्म में लंगड़ा दिखाया गया है, जबकि पहले से स्क्रिप्ट में ऐसा नहीं था। हुआ ये कि Don फिल्म की शूटिंग के वक्त ही Pran साहब के पैर में चोट लग गई और फिर जिस वजह से Chandra Barot ने फिल्म के स्क्रिप्ट में उनका रोल चेंज कर दिया था और इस वजह से फिल्म में Pran साहब को शूटिंग करने में कोई परेशानी नहीं हुई। इसी फिल्म के एक सीन में डीएसपी D'Silva बने Iftekhar कुछ स्मगलर्स के नाम लेते हैं। इसमें वो एक नाम हरी भाई जरीवाला लेते हैं। ये नाम उन्होंने अपनी तरफ से बोल दिया था, मगर ये नाम था महान अभिनेता संजीव कुमार का असली नाम। इस फिल्म में निभाए Vijay का किरदार भी संजीव कुमार की एक फिल्म नया दिन नई रात से ही प्रेरित था, जिसमें वो मुंह में पान चबाते और बालों में ढेर सारा तेल लगाए रहते हैं।
है बम्बई नगरिया तू देख बबुआ सोने चांदी की डगरिया तू।
फिल्म का एक और किस्सा मैकमोहन और अमिताभ के बीच का है। शूटिंग के दौरान मैकमोहन अपनी कार इतनी तेजी से अमिताभ की तरफ लाते हैं जिसे देख अमिताभ बहुत डर गए थे। फिर उन्होंने भी अपना बदला लेने के लिए मैकमोहन की सॉफ्ट ड्रिंक में शराब मिला दी थी, जिसके कारण वो फिल्म की शूटिंग नहीं कर पा रहे थे। मैकमोहन को इस हालत में देख सभी हैरान थे। फिल्म Don का एक वाकया डांस डायरेक्टर सरोज खान से जुड़ा हुआ है। ये उस दौर की बात है जब वो कोई बड़ा नाम नहीं थी और फिल्मों में साइड डांसर की हैसियत से काम करती थीं। Don फिल्म रिलीज होने के बाद सरोज खान मुंबई के एक थिएटर में इसका एक गाना खई के पान बनारस वाला देखने रोज जाती थीं। जब थिएटर के कर्मचारियों को ये पता चला तो उन्होंने सरोज खान से कहा, आपको रोज इस गाने को देखने के लिए टिकट लेने की जरूरत नहीं है, और बोले जब तक फिल्म थिएटर में चलेगी उनके लिए रोज एक सीट रिजर्व रहेगी।
एक कन्या कुंवारी हमरी सूरत पे मर गई हाय हाय।
Don फिल्म के कई रीमेक भी बने। इनमें सबसे खास है Rajinikanth की फिल्म बिल्ला। इस फिल्म में भी हेलन नजर आई थीं और उन्होंने वही किरदार निभाया था जो रोल उनका Don फिल्म में था। कई दूसरी भाषाओं में भी Don फिल्म का रीमेक बना है। साल 2006 में Don फिल्म का सबसे चर्चित रीमेक बना था। इस फिल्म का नाम Don रखा गया था, जिसमें Shah Rukh Khan लीड रोल में थे और फिल्म में उनके अपोजिट प्रियंका चोपड़ा ने काम किया था। इस फिल्म को जावेद अख्तर के बेटे Farhan Akhtar ने बनाया था। साल 2011 में इस फिल्म का पार्ट टू यानी Don 2 भी बनाया गया था। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि Chandra Barot के निर्देशन में बनी ये उनकी पहली और आखिरी सफल फिल्म थी। Chandra Barot ने बाद में जितनी भी फिल्मों का निर्देशन किया वो सब फ्लॉप ही रहीं। आपको जानकर शायद यकीन न हो कि पहले इस फिल्म में चरित्र अभिनेत्री फरीदा जलाल भी काम कर रही थीं। वो फिल्म में आर के मालिक की बेटी बनी थी और फिल्म में उनका पांच मिनट का सीन भी था जिसे शूट भी कर लिया गया था, लेकिन उनका सीन फाइनल एडिटिंग में काट दिया गया। फिल्म का वो सीन जिसमें Don रोमा की फाइटिंग स्किल्स की तारीफ करता है और सीढ़ियों से उतरता हुआ बोलता है, मुझे जंगली बिल्लियां पसंद हैं। ये सीन अमिताभ और जीनत का अलग-अलग लोकेशन पर फिल्माया गया था, बाद में एडिटिंग के जरिए जोड़ दिया गया। फिल्म को देखने पर उस सीन में आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि सीन अलग-अलग शूट किया गया है। Don ही ऐसी पहली फिल्म है जिसमें अमिताभ और Zeenat Aman एक दूसरे के अपोजिट नजर आए हैं। इससे पहले फिल्म रोटी कपड़ा और मकान में दोनों ने साथ काम किया था, मगर इस फिल्म में इनका साइड रोल ही था।
ये लड़की जंगली बिल्ली की तरह फुर्तीली और खतरनाक है और मुझे जंगली बिल्लियां पसंद हैं।
उस जमाने के स्टंटमैन हुसैन ने Zeenat Aman के बॉडी डबल का काम किया था। वो इसलिए संभव हो सका क्योंकि फिल्म में जो हेयर स्टाइल जीनत का है वही हेयर स्टाइल उनका भी था।
Don film के क्रेडिट रोल के बैकग्राउंड में हमें फाइट सीन नजर आता है, जिसमें किसी का चेहरा साफ नहीं दिखता। वो सीन दरअसल एक एक्स्ट्रा सीन था जिसे Zeenat Aman पर शूट किया गया था और बाद में हटा दिया था। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की कहानी, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको इस फिल्म के बारे में कोई और जानकारी हो तो वो भी कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा, ताकि हम उसे अपने अगले वीडियो में डाल सकें। तो अब दीजिए अपनी दोस्त और होस्ट श्वेता जया को इजाजत। नमस्कार।